अपनी पहली फिल्म में गंगा नाम की लड़की की भूमिका निभाने वाली इस मासूम अदाकारा का चेहरा भूलना आसान नहीं है ये अदाकारा ना सिर्फ अपनी चुल्बली अदाकारी के लिए बल्कि अपनी भूली भाली और मासूम खुबसूरती के लिए भी फेमस थी इनकी पहली फिल्म ने सफलता के जंडे गाड़ दिये थे और लोगों को इनमें अगली माधरी दिखशिक नजर आने रगी थी लेकिन सुपर हिट डेब्यू करने वाली इस एक्ट्रेस को अपनी जिन्दगी में ऐसे उतार चड़ाव का सामना करना पड़ा जिससे उनकी जिन्दगी की कहानी किसी फिल्मी कहानी की तरह बन कर रह गई उन्हें लांच करने वाले फिल्मेकर ने ही साजिश करके उन्हें कोल्ट में घसीत लिया जिससे इन्हें काम मिलना बंद हो गया उससे बाहर निकली तो ऐसे जानलेवा एक्सिडेंट से सामना हुआ जिसमें उनके चेहरे से सरसट काच के टुकडे निकाले गए थे जिसके साथ ये रिलेशन में रही उसने किसी और के लिए इन्हे दोखा दे दिया इन सब हाथ्चों ने इनके करियर को वो उड़ान नहीं भरने दी जिसका सपना इस अदाकारा ने देखा था खासम खा के कहो दिल लगा के कहो तुमको हमसे प्यार है हम बात कर रहे हैं फिल्म परदेश से अपना फिल्मी सफर शुरू करने वाली एक्ट्रेस महिमा चौधरी की जिन्होंने अपनी जिंदिगी में बहुत सी मुश्किलों का सामना किया और उससे उबर कर बाहर भी आ गई लेकिन अपने स्टार्डम को बरकरार नहीं रख पाई इस वीडियो में हम जानेंगे महिमा चौधरी के बारे में और भी बहुत कुछ बस आप बने रहें फिल्म टेन्मिंट के साथ और अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब और फेस्बुक पेज को फॉलो नहीं किया है तो जरूर कर लें नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त आलोक कुमार शुकला महिमा चौधरी का जन्म 13 सितंबर 1973 को दारजलिंग पश्चिम बंगाल में हुआ था महिमा चौधरी का असली नाम रितू चौधरी है लेकिन फिल्मी दुनिया में लोग उन्हें महिमा चौधरी के नाम से जानते हैं महिमा चौधरी ने अपनी हाई स्कूल तक की पढ़ाई डाउन हिल स्कूल से की थी बाद में आगे की पढ़ाई लोरेटेो कॉलिज से की साल 1990 में इन्होंने पढ़ाई लिखाई छोड़ कर मॉडलिंग की दुनिया में अपना करियर बनाने की ठानी उन्होंने अपने मॉडलिंग करियर के दौरान कई विग्यापनों में भी काम किया महिमा चौधरी ने आमिर खान और एश्वरय आराय के साथ एक सौफ्ट ड्रिंक का विग्यापन किया था जो काफी मशुहूर हुआ और इसी से महिमा के फिल्मी दुनिया में एंट्री करने का रास्ता खुल गया महिमा चौधरी को फिल्मों में पहला मौका शोमैन कहे जाने वाले मशूर निर्माता निर्देशक सुभाश घई ने दिया था उन दिनों महिमा एक म्यूजिक चैनल में बतोर वीडियो जौकी काम करती थी इस शो में महिमा को देखने के बाद सुभाश घई ने उन्हें अपनी फिल्म परदेश के लिए साइन कर लिया ये फिल्म साल 1997 में आई थी जो एक सुपर इट फिल्म साबित हुई अपनी पहली फिल्म में महिमा चौदरी की जोड़ी शारुक खान के साथ देखने को मिली थी इस फिल्म के लिए उन्हें फिल्म फेर में सर्वस्त्रेश्ट अपकमिंग स्टार के अवार्ड से भी नवाजा गया था उसी साल उन्हें लक्स द्वारा फेस ओब दा इयर अवार्ड से भी समानित किया गया पहली फिल्म हिट होने के बाद महिमा चौदरी काफी लोगप्री हो गई उसके बाद उन्हें अपने फिल्मी सफर में कई सारे चैलेंजिंग रोल मिले जिसे महिमा चौदरी ने बख्कूबी निभाया और बॉलिवुट की कई शांदार फिल्मों में कई सुपर स्टार्स के साथ काम किया महिमा चौदरी ने परदेश के अलावा दागद फायर, कुरुक्षेत्र, धड़कन, ये तेरा घर, ये मेरा घर, खिलाडी 420, दिल क्या करे, दिल है तुम्हारा, लज्जा और बागबान समेत बॉलिवुट की कई बहतरीन फिल्मों में अभिने किया लेकिन जब महिमा को फिल्मी दुनिया में आए, महज दो साल ही हुए थे, तभी उनके साथ ऐसी खटना हो गई, जिसने उनकी पूरी जिंदगी बदल कर रख दी दरसल उन दिनों महिमा जाने मानी निर्माता निर्देशक प्रकास जा के साथ आजय देवगन और काजोल की 1999 में आई होम प्रोडक्शन फिल्म दिल क्या करे में काम कर रही थी, उस दौरान वो बैंगलूरों में थी, एक दिन जब वो शूट पर जा रही थी, तभी एक ट् कर मार दी, टक कर इतनी जबर्दस थी कि कार के शी से तूट कर उनके चेहरे में धस गए, उस वक्त महिमा की हालत ऐसी थी कि वो शायद ही बच सके, डॉक्टर ने उनकी सरजरी करके कांच के सरसट टुकडे उनके चेहरे से निकाले थे, इस घटना की वज़े से महिमा को फि पीछे कर लिये और उनकी जगहे दूसरी एक्टरसेज को साइन कर लिया गया, महिमा के लिए शायद अब इंडस्ट्री में कुछ बचा नहीं था, इसलिए उन्होंने फिल्मों से दूरी बनाना ही बहतर समझा, महिमा चौदरी मश्वूर टेनिस खिलाडी, लियंडर पेस क साथ रेलेशनसिप में भी रह चुकी हैं, दोनों ने काफी वक्त एक दूसरे को डेट किया, मीडिया में दोनों के खुब चर्चे भी हुए, लेकिन लियंडर पेस का एक्ट्रेस रिया पल्लाई के साथ ज़्यादा करीब जाने से कुछ वक्त के बाद महिमा का लियंडर पेस के साथ रेलेशनसिप खत्म हो गया, लियंडर पेस को लेकर एक बार महिमा चौधरी ने कहा था कि वो बहुत अच्छे खिलाडी तो हो सकते हैं, लेकिन एक अच्छे इंसान नहीं है, महिमा ने लियंडर पेस पर उन्हें धोखा देने का भी आरोप लगाया था, इसके बाद महिमा चौधरी ने साल 2006 में बिजनेसमैन बॉबी मुखरजी से शादी कर ली, लेकिन उनकी शादी ज्यादा लंबी नहीं चल सकी, महिमा ने साल 2013 में अपने पती बॉबी मुखरजी से तलाक ले लिया, इस शादी से महिमा को एरियाना नाम की एक बेटी है, फि कहा था कि फिल्म निर्माता और निर्देशक सुभाश घई ने उनके खिलाफ ऐसी साजिश रची थी कि उन्हें हर जगह से काम मिलना बंद करवा दिया था, इंट्रव्यू में महिमा ने कहा था कि अगर आप 1998 और 1999 की एक प्रेड मैगजिन देखेंगे, तो आपको उसमें विज्यापन मिलेगा, उस विज्यापन में लिखा था कि अगर कोई भी महिमा के साथ काम करना चाहता है, तो उसे पहले सुभाश घई से बात करनी होगी, नहीं तो ये उनके साथ किये गए कॉंट्रेक्ट का उलंगन होगा, जबकि मैंने ऐसा कोई भी कॉंट्रेक्ट किया ही नहीं था, जिसमें लिखा हो कि मुझे कोई भी काम करने से पहले सुभाश घई से इजाजत लेनी पड़े, मामला कोर्ट में गया, हालाकि सुभाश घई ने इन आरोपों को निराधार बताया और कहा कि ये छोटी सी डील थी, हम अभी भी अच्छे दोस्त हैं, जीवन के फैंस को हैरान कर दिया था, ब्रेस्ट कैंसर से पीडित महिमा चौधरी का पूरा लुक पूरी तरह बदल गया था, महिमा की तस्वीर देख कर उन्हें पहचान पाना भी मुश्किल हो रहा था, इसके बाद उन्होंने डॉक्टर के सलाम मानते हुए, सही इस समय पर कैंसर स निकलवाने का फैसला किया और इस बीमारी को बढ़ने से पहले ही रोग दिया, महिमा अब इस जानलेवा बीमारी से पूरी तरह उबर चुकी है, कैंसर से जंग जीतने के बाद महिमा चौधरी फिर से अपनी जिंदगी में रंग भर रही है, बता दें कि करीब 6 साल के ब्र में नजर आई थी, आज कल महिमा फिर से अक्टिंग की दुनिया में सक्री नजर आ रही है, और अपनी बेटी के साथ मुंबई में खुशी पूरवक रह रही है, फिल्म ट्रेंट्मेंट की पूरी टीम महिमा जी के उत्तम स्वास्थ, उज्वल भविश्य और दीर्ग हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, आप हमारे यूट्यूब चैनल को सपोर्ट करने के लिए थैंक्स बटन पर क्लिक करें, और ऐसे ही वीडियो देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके, बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी न भूले, साथ ही फेस्बुक पेज क लाइक और फॉलो करें, फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार